जुले नमस्कार वसलाम दोस्तों आप सबने सुना होगा कि लदाख के इन सीमाओं से चीन और भारत की सेनाएं पीछे हटाई जा रही हैं यानि कि डिसिंगेजमेंट हो रहा है जो कि बहुत ही अच्छी बात है दोनों देशों के लिए और तमाम दुनिया के लिए क्योंकि इन ठंडे पहाडों में दोनों तरफ के तकरीबन 50 हजार सेनाएं तेनाथ थी और ये सब के लिए एक मुश्किलात का सबब था दोनों तरफ के माओं ने बहुत से बेटे गवाएं यहां और इतनी ठंडी बरफीली पहाडों में जब सेनाओं को तेनाथ किया जाता है और उन्हें रहना पड़ता है कपड़े के तंबूओं में या फिर लोहे के कंटेनर्स में तो बहुत बड़ी मात्रा में यानि कि लाखों लीटर मिठिका तेल जलाना पड़ता है जो की खर्च बहुत ज्यादा आता है देशों पर क्योंकि ये तेल बाहर के देशों से आता है फिर प्रदूशन का क्या कहें जिसके वज़े से हमारा जलवायू परिवर्तन हो रहा है और यहां लदाख जैसे इलाकों में तो हमारे बरफीले जो पहाड हैं ग्लेशर्स हैं वो पिगलते जा रहे हैं तो दूसरी तरफ फिर सैनिकों को कितनी दिक्कत होती है आग के हाथ से ह होते हैं और बहुत सारे जलके मरते हैं और बहुत सारे सैनिक तो ठंड से हताहत हो जाते हैं तोनों तरफ चीन के भी और भारत के भी तो इन हालातों को देखते हुए हम जहां आज हैं हिमालियन इंस्टिचूट अफ अल्टरनिटिव लदाक यानि की हायाल एक वेकल्पिक जहां पर हम शोध करते हैं पहाडों में कैसे जीवन जिया जाए और यहां के जो स्रोत सादन है उनका इस्तिमाल करके जीवन को आसान कैसे बनाया जाए तो इसी सिलसिले में हमने सोचा कि जब हमारे सैनिक इतने मुश्किलात में हैं सीमा पर तो उनके लिए भी एक सोलर घरों को बनाने में काफी महारत थरसिल की पिछले कोई 25-30 सालों में तो अब यह मोबाइल यानि की उठा के जिसे हम ले जा सके ऐसे घरों में यानि की तंबू जो की सोलर हीटिड हो वो कैसे बनाएं इसके बारे में मैं जरा सा बताओं तो यह कोई 15 साल पुराना मेरा एक जो की शुरू में हमने चांगतंग के जो पश्मीना यानि की कैश्मेर जिसे कहते हैं के चरवाहें हैं बेड़ बक्रीओं के उनके लिए क्यूंकि वो खाना बदोश होते हैं उनके लिए एक टेंट बनाया था तो इस बार की सरद्यों में हमने यह देखा कि जो हमारे सैनिक हजारों में तैना थे गालवान की वादी में वहां बहुत कडाके की ठंड पड़ती है और उन्हें बहुत तकलीफें हो रही हैं तो हमने इस युनिवर्सटी में एक प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू किया और प्रोजेक्ट था एक ऐसा तंबू पैसिव सोलर हीटिट बनाने का जिसमें की हमारे सैनिक अराम से रह सकें और गर्मी सूरज से हो और ना तेल का खर्चा ना धुआ हो तो इस पैसिव सोलर हीटिट टेंट का जो यह आप प्रोटोटाइप देख रहे हैं इस पे तक्रीबन एक महीना लगा हमें तो यह सोलर टेंट अंदर से कैसा है और काम कैसे करता है उसे देखने जाने से पहले मैं आपको जरा सा बताओं कि यह कैसे बना हुआ है इस टेंट के दो हिस्से हैं एक आगे का हिस्सा जो की ग्रीन हाउस हिस्सा है जहां से सूरज की गर्मी जाती है और जो पीछे का हिस्सा है वो स्लीपिंग चेंबर है जहां highly insulated हैं बहुत जैसे रजाई होता है उस तरह का sleeping bag की तरह है और इस पर wind sheater waterproof cover लगा हुआ है और फिर यह जो आगे का हिस्सा है जो green house है इससे हम अंदर जाते हैं तो यह है passive solar heated tent इस tent या तंबू के दो खास हिस्से हैं एक जो की sleeping chamber है एक solar lounge यानि की शयन कक्ष और विश्राम कक्ष यहां पर सैनिक दिन में आराम से खुले में बैठके अपने काम कर सकते हैं आपरों का सफाई वगेरा और दिन में बहुत यह गरम रहता है मगर रात में नहीं और फिर रात में यह कक्ष जो इसका उत्तर का हिस्सा है वो गरम होके गरम रहता है तो वो यहां उनका सोने का हिस्सा है अब यह पूरा टेंट कैसे गरम रहता है इसके तीन तरीके हैं एक है कि दक्षिन दिशा से सूरज की किरने आएं जैसे इदयर आ रही हैं वैसे ही यह जो दिवार है यह इसका दूसरा हिस्सा है पहला हिस्सा दक्षिन जमा होके रहे ताकि वो रात को उबलब्ध हो जब की गर्मी की सबसे ज्यादा जरूरत हो तो दिन की गर्मी रात तक इस दिवार में कैद रहे या जमा रहे संचित रहे ये इस दिवार में हम पानी का प्रियोग करते हैं और भी कुछ मिटीरियल्स का और इसको पॉलिकार्ब हैं यहां एक दर्वाजा है और फिर उसकी दूसरी तरफ हम शयन कक्ष में स्लीपिंग चैंबर में जाएंगे तो इसरा हिस्सा है इंसुलेटिट कक्ष तीन हिस्से हुए धक्षिन से धूप का आना इस दीवार में वो जमा होके रहना और फिर रात को यह गर्मी बाहर ना चल स्लीपिंग चैंबर है उसमें जाएं तो यह है पैसिफ सोलर टेंट का नॉर्दन यानि की उत्तर का हिस्सा जहां से धूप नहीं आती है मगर अंदर की गर्मी बाहर जाती है तो इसमें मोटे परत लगे हैं जैसे आपके स्लीपिंग बैग्स में होते हैं यह चार तक परत ह हैं जो कि हम जिस जगे पे हैं कितनी ठंडी है उस हिसाब से एक परत लगा सकें दो परत लगा सकें तीन या चार लगाएं सर्दियों में हो तो चारों लगाने पड़े गर्मियों में आप इसे उतारते जा सकते हैं तो यह परते अंदर की गर्मी को बाहर नहीं जाने देती दक्षिन से धूप आती है इस तिवार में जमा होती है और फिर उस धूप को अंदर की तरफ तो आ सकती है वो गर्मी मगर बाहर नहीं जा सकती इस वज़े से ये जो शयन काक्ष है इसका तापमान रात में भी काफी गरम रहता है जैसे कल रात को 10 बजे अंदर यहां पर 15 डिग्री था जबकि इन दिनों बाहर की तापमान माइनस 14 के करीब चल रहा था तो इस हिसाब से हमारा अनुमान है कि ये अंदर प्लस 10 से 15 के बीच रहे बहुत गरम भी न रहे क्योंकि सैनिकों को तयार रहना है बाहर माइनस 30 में ल बीच के ये दिवार में हीट बैंक और फिर उत्तर के इंसुलेशन के इलावा ये जो आकार है जो की गोल आकार है जिसके वज़े से इस तंबू का सर्फिस एरिया शेतरफल कम से कम होता है ये एक जोमेटरी का हिसाब है इसके वज़े से भी गरमी बाहर को कम जाया होती है तो इस वज़े से अंदर गरमी बनी रहती है तो अभी बाहर धूप जा चुकी थी और आपने देखा बहुत थंडी हवाएं चल रही थी मगर अंदर बिलकुल शान्त है और तापमान मैं देख रहा हूँ 19.6 है ये तो खेर अभी धूप डली है मगर देखना रात को है कि र इसे पोटेबल रखना चाहिए ताकि ये कहीं भी ले जाया जा सके और उंचे पहाडों में खासकर जो रिजांगला और ब्लैक टॉप हिल उनको नजर में रखके या फिर सियाचन ग्लेशियर उनको नजर में रखके बनाया गया है और इसको जब हम खोलते हैं तो ये कोई 30 से 40 हिस्सों में बढ़ जाता है और हर हिस्से के वजन 30 किलो से ज्यादा नहीं होनी चाहिए ताकि उसे उठा के ले जाया भी जा सके और इसका एक जरा महंगा वर्जन होगा जो की अलुमिनियम का होगा उसमें तो लगबग 20 किलो से ज्यादा कोई भी हिस्सा नहीं होगा इ अगर हम इसकी कीमत के बारे में बात करें तो ये टेंट आगे चल कर भी और अभी भी तक्रीबन पांच लाख रुपए में बनके आता है मगर इसके विकल्पों के साथ अगर तुलना करें हम तो विकल्प हैं लोहे के कंटेनर्स उनमें एक तरफ तो हीटिंग की कोई विवस्ता नहीं होती है दूसरी तरफ उनका शेत्रफल एरिया जो है इसके आदे से भी कम होता है और उनका कीमत लगबग सेना को 9 से 10 लाक रुपए पड़ जाते हैं छाइब में एक रिसरच प्रोजेक्ट की तरह किया गया होता तो शायद आदे से एक करोड तक लग जाता हमने यहाँ पर इसे बहुत ही कम खर्चे में किया और एक महिने में डिवेलप किया और इसका खर्चा हमने सरकार से नहीं लिया बलकि ये जो परियोजना है ये मेरे अपने खर्चे से एक सेना के लिए भेंट या तोहफा के रूप में करने का हमने सोचा है और अब हम बाहर आ गए हैं इस तंबू के काफी हवाएं चल रही हैं और काफी ठंड है यहाँ पर तो जाते जाते मैं ये बताओं आपको कि इस तंबू का फाइदा सैनिकों को तो होगा ही देश के खर्चे भी बचेंगे ही मगर सबसे ज्यादा फाइदा होगा आपको हमें खासकर लडाक के लोगों को और लडाक के तमाम पशु पक्शी फूल पौदे धन्यवाद करेंगे हमारे देश को बताता हूँ वो कैसे अभी जिस तरह से हमारे सैनिक और फिर चीनी सैना हैं और दुनिया की सारी सैना हैं जिस कदर से तेल जला रहे हैं उससे बहुत भारी प्रदूशन हो रहा है भारतिय सैना ही लडाक में सालाना एक लाख किलो लीटर का परियोग करती है इंधन का जिससे की तकरीबन तीन लाख टन स्काबन डायोकसाइट हवा में जाता है जिससे की जलवायू परिवर्तन होता है जिससे की आप दिल्ली में महसूस करते हैं और समुद्धर तल पर और हम लडाक में ग्लेशियर्स का पिगलना तमाम सिस्टम्स का बिगड़ना देख रहे हैं तो हमारी उमीद है कि अगर हमारे सैनिक ऐसे तंबूओं का प्रयोग करते हैं तो भारी मात्तरा में तेल के प्रयोग में कमी ला सकते हैं वैसे ही मैं तो चाहता हूँ कि चीन के सैनिक भी जिनको वहां भी उन्हें ठंड लगती होगी उनका भी बहुत खर्चा है परदूश और हमारे ही क्यों चीन की तरफ भी वहां की हवा भी साफ रहे वहां के सैनिक भी इसका इस्तिमाल कर पाएं क्योंकि वो भी इन्सान है उन्हें भी ठंड तो लगती ही होगी मगर शायद फरक इतना हो कि अब की बार सामान भारत से चीन जाए ना कि हर बार की तरह चीनी सामा हम खरीदें और ये जो व्यापार का फर्क है वो भी कम हो और सब पड़ोसी खुशी से रह सकें आपको कैसे लगे ये विचार जरूर लिखिएगा अपना ख्याल रखिएगा और हम लदाख के इन पहाडों से आपको बेचते हैं बहुत सारा प्यार और जूले नमस्कार सलाम दन्यवाद